Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग कोलकाता एनसीसी टी ट्वेंटी की बात करेंगे, जो कि मैच होगा यहाँ पर जरगाम फायरबोल्ट्स वर्सेस अलीपुरदम थंडर्स के बीच में। तो चलिए दोनों की टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से स्मॉल लीग में, ग्रैंड लीग में लेके जाएंगे, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से कप्तान वाइस कैप्टन करेंगे, प्लस यहाँ पर पिच रिपोर्ट और लास्ट में हमारी फैंटेसी टीम भी देख लेते हैं। तो जल्दी से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना है, क्योंकि ये टूर्नामेंट हम लोग पूरी कवर करेंगे। इसके साथ साथ यहाँ से आपको और भी कई सारे टूर्नामेंट्स के वीडियोस मिलने वाले हैं, जैसे कि हम लोग यहाँ पर बिग बैश लीग कवर कर रहे हैं, इसके साथ साथ K C C T twenty cover कर रहे हैं, इसके साथ साथ यहाँ से कल से यहाँ पर आई सी सी अरेबियन टी ट्वेंटी भी शुरू हो, तो सारे अच्छे मैचेस के वीडियो भी आपको यहाँ पर मिलेंगे। तो यूट्यूब चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करना है, साथ ही में टेलीग्राम से जुड़िएगा, क्योंकि इस मैच की और आगे आने वाली सारी अच्छे मैचेस की फाइनल अपडेट और फाइनल मेरी स्मॉल लीग की, ग्रैंड लीग की जो भी टीम रहेगी वो आपको telegram channel पर दी जाएगी। और टेलीग्राम से जुड़ने के लिए लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप लोग को उसी लिंक से telegram channel को ज्वाइन करना है। बात करते हैं इस मैच की, तो ये मैच सुबह में आठ बजकर पैंतालीस मिनट पर M G R sports academy बारह गुनसीमा वेस्ट बंगाल में खेला जाएगा, जहां से पिच रिपोर्ट की बात करूं तो न्यूट्रल हाउस बैलेंस है, हालांकि रन्स इतने अच्छे नहीं बन रहे। आ, मैंने यहां पर 130 प्लस मेंशन किया है, लेकिन कई बार यहाँ पर इसके आसपास भी रन्स नहीं बनते हैं, तो एवरेज मतलब इसके आसपास यहाँ पर रन्स बनते हुए नजर आ सकते हैं आपको। बाकी चेजिंग में यहाँ पर पहले बैटिंग करने वाली टीम को ज़्यादातर एडवांटेज है, तो जो भी टीम टॉस जीतेगी पहले बल्लेबाजी करना पसंद कर सकती है। 20 मैच खेली गई अभी तक, जहां से 12 मैच पहले बैटिंग करने वाली टीम ने जीती है, 7 मुकाबले यहाँ पर चेजिंग करने वाली टीम ने जीती, तो कहीं ना कहीं यहाँ पर चेजिंग करने वाली टीम को एडवांटेज थोड़ा सा कम रहेगा। सबसे पहले बात करते हैं हम लोग यहाँ पर जे एफ की, जो कि 6 मैच के लिए जिसमें से 4 मुकाबले जीती है, 2 मुकाबले हारी है। ओपनिंग में यहाँ पर श्रीनाथ रूथ और इनके साथ यहाँ पर दीपांकर मेहता ने ओपनिंग करवाया। इंपॉर्टेंस की बात की जाए तो दोनों ही यहाँ पर as a player very important pick रहेंगे। श्रीनाथ रूथ जो कि यहाँ पर 49, इसके अलावा ऐसे 55 और ऐसे 48 जैसे स्कोर किए थे। विकेट कीपर बल्लेबाज है, हर मैच के अंदर ऐसे आपको बैटिंग से एडवांटेज देगा। इसके साथ बात करते हैं हम लोग यहाँ पर दीपांकर मेहता की, जो कि हर मैच के अंदर ऐसे आपको बैटिंग से और बॉलिंग से एडवांटेज देने वाला है। 43 किए थे एक बार, यहाँ पर 29 किए थे, 18 किए थे। बाकी विकेट्स की बात करें तो दो मुकाबले में यहाँ पर इन्होंने विकेट निकाले, तो दोनों ही यहाँ पर एज ए प्लेयर इंपॉर्टेंस रहेंगे। फिर बात करें हम लोग यहाँ पर फुरगल हेम्ब्रम, इनका नाम थोड़ा सा अटपटा लगा मुझे। बाकी देखो ओवर्स हर मैच के अंदर करवा रहे हैं, लास्ट मैच के अंदर ओवर्स नहीं करवाई इन्होंने, बाकी इससे पहले हर मैच के अंदर ओवर्स करवाई। विकेट्स की बात करूँ तो इनको 2 मैच के अंदर विकेट मिली, जिसमें से एक बार इन्होंने 23 रन के साथ 2 विकेट निकाला था और एक बार यहाँ पर 2 रन के साथ 1 विकेट निकाला इन्होंने। इसके अलावा ऐसे लास्ट मैच के अंदर ओवर्स नहीं करवाया था, लेकिन अभी देखो मैं आपको बताऊं ना तो आगे आपको ओवर्स करवाते हुए दिखेंगे, क्योंकि इससे पहले आप देख सकते हैं हर मैच के अंदर बंदे ने ओवर्स करवाया है, तो यहाँ पर डेफिनेटली इनसे बॉलिंग से भी एक्सेप्टेशन रहेगी, तो इनको आप लोग लेके जा सकते हैं। बाकी बात करें हम लोग यहाँ पर सुमन घोषाल की, जो कि कंसिस्टेंट तो नहीं है, लेकिन 22 और 29 जैसे दो 20 प्लस की पारियाँ जरूर के लिए। ओवरऑल भी देख सकते हो, ओवरऑल भी कुछ खास नहीं है। पंद्रह मैच के अंदर इक्यानवे रन है, राइट हैंडेड बैटिंग करवा लेते हैं। हालांकि बैटिंग ऑर्डर इनका ऊपर नीचे जरूर रहता है, कई बार यहाँ पर नीचे रहते हैं, लेकिन मैक्सिमम टाइम ये चौथे पाँचवें नंबर पर बैटिंग के लिए आ जाते हैं। भरोसा करना चाहो तो कर सकते हैं। इसके अलावा से बात करें तुहिन दास की, तुहिन दास जो कि यहाँ पर इसके पहले वाली मैच के अंदर सातवें नंबर पर थे। अगर आपने वीडियो मेरा ध्यान से देखा होगा तो मैंने कहीं ना कहीं इनके बारे में एक चीज़ आपको ब-, जरूर बताई थी, तुहिन दास जो कि आगे यानी कि अगली मैच के अंदर ये ऊपर से खेल सकते हैं। ऐसा ही कुछ हुआ, लास्ट मैच के अंदर ये पाँचवें नंबर पर खेले, हालांकि परफॉर्मेंस उनका वहाँ पर भी नहीं रहा। दो बार यहाँ पर अट्ठाईस और चौंतीस जैसी पारियाँ खेल चुके, तो अगर रिस्क लेना चाहो तो ले सकते हैं। इसके साथ यहाँ पर बात करते हैं तन्मय घोष, जो कि इतनी अच्छी बैटिंग करवा रहा है, लेकिन बैटिंग से नीचे आ रहा है। एज अ प्लेयर ऐसे वेरी इंपॉर्टेंट पिक, इवन बहुत सारी पब्लिक इनको कप्तान और वाइस कैप्टन करेगी। देख सकते हो आप लोग यहाँ पर दो बार फिफ्टी प्लस किया है, एक बार यहाँ पर दो विकेट निकाले, दो बार एक विकेट निकाले। एज अ प्लेयर तो इनको छोड़ के नहीं जा सकते, लेकिन इनको कप्तान वाइस कैप्टन जरूर कर सकते हैं। गोपाल मंडल ओके ओके रहेंगे, जीएल में ट्राई करो कि हालांकि लास्ट मैच के अंदर पहली बार खेला जहां पर एक ओवर्स की गेंदबाजी करवाई। ओवरऑल आंकड़े यानी कि ओवरऑल इनके रिकॉर्ड्स वगैरह मैं आपको टेलीग्राम में अपडेट दूंगा, तो टेलीग्राम से जुड़िएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। इसके लिए वैसे बात करते हैं पर विष्णुपड़ा सीट जो कि यहाँ पर सेकंड मैच के अंदर चौबीस किए थे, बाकी ओवरऑल कोई खास परफॉर्मेंस नहीं है, इनको आप लोग जीएल में ट्राई करोगे। Deep Sen Gupta very important pick रहेंगे, हर मैच के अंदर से पूरी ओवर्स करवा रहे हैं। विकेट्स की बात करूँ तो कंसिस्टेंट है, एक मैच को अगर छोड़ दे तो बाकी सारी मैच के अंदर यानी इन्होंने टोटल पाँच मैच के अंदर विकेट निकाली है, छः मैच खेले जिसमें से पाँच बार विकेट निकाली है, जिसमें से एक बार तीन विकेट और दो विकेट इनके बड़े परफॉर्मेंस हैं। वरुण मंडल की बात करते हैं, जो कि ये भी कंसिस्टेंट नहीं है, लेकिन लास्ट मैच के अंदर भाई साहब ने यहाँ पर दो विकेट निकाले थे, इसके पहले यहाँ पर एक विकेट और यहाँ पर एक विकेट। इसके अलावा ऐसे बात करते हैं अपन नरेंद्र दलाई की, जिन्होंने पहली मैच के अंदर दो ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए दो विकेट निकाली थी। बाकी स्टार्टिंग ओवर्स की बात की जाए तो पर टी घोष और इनके साथ यहाँ पर दीप सेन गुप्ता, डेथ ओवर्स में गेंदबाजी हुई नहीं। इसके अलावा बेंच में से कोई भी प्लेयर खेलेगा तो इनके स्टैट्स अपडेट वगैरह telegram channel पे दिए जाएंगे आपको। जल्दी से telegram channel को ज्वाइन करना रहेगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में उसी लिंक से ज्वाइन करना रहेगा। एटी की बात करते हैं जो कि सात मैच के मुकाबले खेली है, जहाँ से पाँच मुकाबले जीती है, एक मुकाबले हारी और यहाँ पर एक मुकाबला अबांडोनेड रहा। ओपनिंग की बात की जाए तो ओपनिंग में यहाँ पर प्रबीर सूत्रधार और इनके साथ यहाँ पर दीपाकर छेत्री ने ओपनिंग करवाया था। सूत्रधार वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, बैटिंग सेक्शन से दिखेंगे। इसके अलावा से दिवाकर छेत्री जो कि कंसिस्टेंट तो नहीं है, लेकिन विकेट कीपिंग सेक्शन से यहाँ पर चौंसठ रन की पारी खेली लास्ट मैच के अंदर। इसके पहले भी इन्होंने एक बार यहाँ पर चौबीस रन की पारी खेली थी। कंसिस्टेंट नहीं, लेकिन इनसे आप लोग इस प्लेयर इस लेवल के परफॉर्मेंस की उम्मीद कर सकते हैं। देख लेते हैं विकेट कीपिंग सेक्शन से कोई ना मिले तो हम लोग इनको लेके जा सकते हैं। इसके अलावा से बात करते हैं हिमांशु सिंह की, जो कि लास्ट मैच के अंदर उन्नीस रन किए थे, इसके पहले खेले नहीं थे और इसके पहले तीन मैच खेले थे जहाँ पर एक बार बैटिंग नहीं आई थी, दो बार यहाँ पर दो और तीन रन किए थे। ठीक है, यहाँ पर जीएल में ट्राई करना है। सुहादीप शर्मा कंसिस्टेंट तो नहीं, लेकिन यहाँ पर देखो शुरुआत देखो आप अट्ठाईस, उनतीस और तैंतालीस। इसके बाद इनका कोई खास परफॉर्मेंस बैटिंग से नहीं रहा और ना ही बॉलिंग से रहा। लास्ट मैच के हालांकि थोड़े से पॉजिटिव जरूर दिखे, जहाँ पर बारह रन के साथ एक विकेट निकाला था, राइट हैंडेड बैटिंग करवा लेते हैं। इसके ऊपर भरोसा कर सकते हैं आप लोग, क्योंकि कहीं ना कहीं इन्होंने शुरुआत तो अच्छी की हुई है।
सेम चीज़ यहाँ पर अग्नि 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 वो भूमि की बात करते हैं जो कि लास्ट मैच के अंदर तेरह रन की, इसके पहले यहाँ पर इन्होंने फोर्टी सिक्स किए थे। ओवरऑल अठारह मैच के अंदर करीब पच्चीस की एवरेज से तीन सौ इकतालीस रन है राइट हैंडेड बैट्समैन। इसके अलावा से बात करते हैं अलमांडा आकाश की, जो कि यहाँ पर तिरसठ और सत्तर जैसे दो स्कोर किए हुए हैं। चार मैच के अंदर ओवरऑल तिहत्तर रन है। राइट हैंडेड बैटिंग के साथ साथ यहाँ पर राइट आर्म स्लो गेंदबाज है। इसके अलावा से बात करते हैं हम लोग यहाँ पर भरत नाग, जो कि यहाँ पर तीन विकेट, दो विकेट और यहाँ पर तीन विकेट के साथ अट्ठाईस रन के साथ एक विकेट यहाँ पर निकाली। ओवरऑल तेरह मैच के अंदर सोलह विकेट है, कप्तान है टीम का और हर मैच के अंदर से पूरी ओवर्स भी करवा रहे हैं। बैटिंग से भी जब भी चांसेस मिलता है तब ये बैटिंग भी काफ़ी अच्छी करवा लेता है। आज की मैच की बात करूँ तो सबसे सेफ यहाँ पर कप्तान और वाइस कैप्टनशिप की चॉइस है भरत नाग। मैक्सिमम पब्लिक इनको कप्तान वाइस कैप्टन करेगी, हमारे लिए भी बेस्ट ऑप्शन है। इसके साथ यहाँ से बात करें मोहम्मद नौशाद की, जो कि यहाँ पर लगभग लगभग कंसिस्टेंट तो नहीं है, लेकिन चार बार इन्होंने विकेट जरूर निकाली है, तीन बार विकेट लेस रहा है, जिसमें से एक बार इन्होंने ओवर्स नहीं करवाई है। इसके अलावा से बात करते हैं सुजीत विश्वास को हमें लेके जाना है, जो कि यहाँ पर एक विकेट, दो विकेट, दो विकेट दो बार, एक बार यहाँ से लास्ट मैच के अंदर तीन विकेट निकाली। एक बार इनको भी बॉलिंग करवाने का मौका नहीं मिला, लेकिन ओवरऑल इनका परफॉर्मेंस काफ़ी ज़बरदस्त रहा है। ओवर्स की बात की जाए तो जहाँ इन्होंने ओवर्स करवाई वहाँ पर सिर्फ एक ही मैच के अंदर विकेट लेस रहे, बाकी मैक्सिमम टाइम इन्होंने विकेट निकाली है। सेम चीज़ यहाँ पर संजीव बर्मन ने दो बार, संजीव बसफोर ने यहाँ पर दो बार विकेट निकाली, ये भी कंसिस्टेंट नहीं है। और जोगराज शाह जो कि कंसिस्टेंट तो नहीं, लेकिन ये भाई साहब बोलते हैं कि मैं जब मूड में रहूँगा तो पर चार पाँच विकेट निकालूंगा, तो इनको छोड़ के नहीं जा सकते। इवन बहुत सारी पब्लिक इनको भी कप्तान वाइस कैप्टन करेगी, यही दोनों परफॉर्मेंस के बेसिस पर। और ये बंदे का ऐसा ही है, कभी भी यहाँ पर तीन चार विकेट निकाल सकता है। स्टार्टिंग में यहाँ पर एस विश्वास के साथ मोहम्मद नौशाद, डेथ उसमें यहाँ पर बचपोर के साथ बी नाग, और इसके अलावा बेंच में से कोई भी प्लेयर खेलेगा तो इनके स्टैट्स अपडेट वगैरह telegram channel पे दिए जाएंगे आपको। जल्दी से telegram channel को ज्वाइन करना रहेगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में उसी लिंक से ज्वाइन करना रहेगा आप ही के लिए। देख लेते हैं हमारी डेमो फैंटेसी टीम कौन सी हो सकती है, कौन से प्लेयर को लेकर जाना हो, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ड्रॉप कर सकते हैं। तो विकेट कीपिंग सेक्शन से मैं यहाँ पर दो प्लेयर्स को ले रहा हूँ, एस रुथ और डी छेत्री, दोनों प्लेयर हमारी टीम के अंदर रहेंगे। इसके अलावा यहाँ से बात करते हैं बैटिंग सेक्शन की, तो बैटिंग सेक्शन से टी घोष है, इनके साथ यहाँ पर एस शर्मा और यहाँ पर पी सूत्रधार हमारी टीम के अंदर रहने वाले हैं। आ, बाकी यहाँ पर बात करें तो ए भौमिक आपके लिए बेस्ट पिक बन सकते हैं। इसके अलावा यहाँ से हम लोग बात करते हैं ऑलराउंडर सेक्शन की, तो ए आकाश है, इनके साथ यहाँ पर डी महता और इनके साथ बी नाग हमारी टीम के अंदर रहेंगे। बाकी ऐसे मोहम्मद नौशाद हमारी टीम का हिस्सा रहने वाले हैं। हेमराम को ले सकते हैं, इन दोनों प्लेयर में किसी एक को ज़रूर ले सकते हो और यहाँ पर मेरा सजेशन नौशाद के ऊपर रहेगा। इसके अलावा यहाँ से बात करते हैं हम लोग यहाँ पर बॉलिंग सेक्शन की, तो बॉलिंग सेक्शन से यहाँ पर डी सेन गुप्ता, इनके साथ यहाँ पर एस विश्वास और जे शाह हमारी टीम के अंदर रहेंगे। आ, बाकी यहाँ से इन दोनों में किसी एक को आप लोग अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं।
मेरा सजेशन नहीं रहेगा, कप्तान हमारे रहेंगे यहाँ पर सेफ, 62% है लोगों के कप्तान है। और ये चीज़ मैंने आपको वीडियो में ही बता दी कि बी नाग सबसे ज़्यादा कप्तान वाइस कैप्टनशिप की चॉइस हो सकते हैं। वैसा ही कुछ है, वाइस कैप्टन ने मैंने यहाँ पर टी घोष को किया है। इसके अलावा यहाँ पर चॉइसेस की बात की जाए तो एस शर्मा अच्छे ऑप्शन है, इनके ऊपर भरोसा कर सकते हैं। बाकी एक प्लेयर है और वो है यहाँ पर जय शाह, इनको अगर करना हो तो सीधा कप्तान ही करना, वाइस कैप्टन मत करना, क्योंकि ये बंदा जब विकेट निकालता है तब चार पाँच विकेट साथ में निकाल लेता है। तो वही बात है, अगर यहाँ पर कर रहे हैं तो इनको सीधा कप्तान कर लो या तो फिर इनको एज अ प्लेयर ही रहने दो। बाकी टीम की बात करते हैं तो टीम इस तरह से ही रहेगी। इसमें अगर कुछ लाइनअप में या इसमें कुछ चेंजेस रहेगा तो फाइनल टीम आपको टेलीग्राम में दी जाएगी, टेलीग्राम से जुड़िएगा, लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, उसी लिंक से telegram channel को ज्वाइन करना रहेगा। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक करना है, शेयर करना है और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना है, ताकि आगे आने वाली और अच्छे मैचेस के वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल के ऊपर जल्दी से जल्दी मिलेंगे। तो मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक आप लोग करोगे क्या, देखो सिंपल सी बात है, वीडियो को देख रहे हो पूरा देखो, अच्छे से एनालिसिस करो, अच्छी टीम बनाओ, अच्छी विनिंग करते रहो। हम लोग मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।